प्रेरणा दी, आपकी रेमेडीज कमाल की होती हैं और कमेंट्स पढ़ने के बाद तो कॉन्फिडेंस और भी बढ़ जाता है कि इतने सारे लोगों को रिजल्ट्स मिले हैं तो हमें भी मिलेंगे। लेकिन कंफ्यूजन स्टार्ट होती है एप्लीकेशन के बाद कि दोबारा कब लगाएं, ऑयलिंग कर सकते हैं क्या, ऑयल लगे हुए बालों में ये एप्लीकेशन किया जा सकता है, क्या करे क्या ना करे। तो फिर हम किस लिए हैं भाई, हम आपकी इसी कंफ्यूजन को आज दूर करने के लिए आए हैं। विंटर सीजन आ रहा है और मैं अपने परिवार के लिए एक बहुत ही खूबसूरत सा जेंटल रिमाइंडर लेकर आई हूँ कि विंटर सीजन में आपको अपने बालों का ख्याल कैसे रखना है। मैं एक पूरा हफ्ता आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि सात दिन का आपका क्या रूटीन होना चाहिए। अब इससे ज़्यादा सिंप्लीफाई मैं इसको नहीं कर सकती हूँ, इसीलिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आप अपने बालों के लिए बेस्ट ऑफ रिजल्ट्स पा सके और बेहतरीन शेड्यूल बना सके। अगर हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए जानते हैं व्हाट्स इन स्टोर टुडे और कोशिश कीजिएगा कि विश्वास कर सके। That's very important. Hello to my wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं। इफ एट ऑल आप मुझे पहली बार देख रहे हैं और इस चैनल पर आपका पहली बार आना हो रहा है तो मेरा सप्रेम नमस्कार स्वीकार कीजिए और इस चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे पूरे परिवार की तरफ से। हम ऐसे ही आपकी फीड में नहीं आए हैं, बहुत सारे मैजिक किए हैं, बहुत सारे खूबसूरत से लोगों को अपने आप से जोड़ा है और उसके बाद हम आपकी फीड पर प्रस्थान किए हैं। जी हाँ, इसीलिए इस मौके को गवाइएगा मत। नीचे लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिएगा, बगल में बेल आइकन है उसको क्लिक कर देंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलेगा कि प्रेरणा आ चुकी है एक नई वीडियो के साथ। जी हाँ, और मेरा पूरा परिवार जिस प्रकार से यहाँ आता है नीचे आप चेकआउट कर सकते हैं, एग्जैक्टली वैसे आप भी आ सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक हफ्ते में किस दिन क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, सभी डायमेंशंस मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि एप्लीकेशंस आपके लिए आसान हो जाए और आप अपने लिए बेहतरीन रिजल्ट्स पा सकें। विश्वास करना बहुत अनिवार्य है, वरना भैया ये चीजें अपना रिजल्ट नहीं दिखाती। वो कहती हैं कि ठीक है लगा लो बालों में, हम तो रिजल्ट नहीं देंगे। It's very important you understand कि कौन सी दवाई खा जा, खाई जा रही है और वो कैसे काम करने वाली है। तो हफ्ते भर में आपको क्या-क्या एक्टिविटीज करनी है ये तो मैं आपके साथ शेयर कर ही रही हूँ, लेकिन इन चीज़ों को और भी ज़्यादा स्ट्रांग बनाने के लिए क्या-क्या सपोर्टिव चीज़ें आपको अपने लिए करनी है ये भी मैं बीच-बीच में डिस्कस करूंगी, इसीलिए प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा। मैं सभी दिनों को संबोधित कर रही हूँ day one, day two, day three, day four and so on, क्योंकि आप किसी भी दिन हफ्ते में इसका शुरुआत कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको मंडे को ही शुरू करना है, मैं जो मंडे बोल रही हूँ इसीलिए मैं डे वन बोल रही हूँ, तो आपका डे वन मंडे भी हो सकता है, ट्यूसडे भी हो सकता है, सैटरडे भी हो सकता है, आप जिसके लिए कंफर्टेबल है आप वहां से शुरू कर सकते हैं।
लेकिन अगर आप यही सीक्वेंस रखेंगे तो बिलीव मी हफ्ते भर आप खुश रहने वाले हैं। अंडरस्टूड? तो जल्दी से शुरू करते हैं। डे वन जब भी आप शुरू कर रहे हैं उस दिन आप हेयर ऑयल स्पा करेंगे। देखिए विंटर सीजन में हैवी से हैवी ऑयल का एप्लीकेशन आप कर सकते हैं और आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलते हैं। ना गर्मी लगती है, ना चिपचिपा लगता है, आपके बाल खुश हो जाते हैं, आपका फ्रिज कम हो जाता है, आपके बाल लिटरली डिसिप्लिन्ड हो जाते हैं। इसीलिए डे वन पर आपको हेयर ऑयल स्पा करना है। चैनल पर बहुत सारे हेयर ऑयल स्पाज मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। इट्स लिटरली नथिंग। कोई भी ऑयल आप अच्छे से या तो मल्टीपल ऑयल्स को ब्लेंड कर सकते हैं या फिर आप जो भी आपने डीआईवाई ऑयल बनाया हुआ है इसी को हल्का सा गुनगुना कर लीजिए और अच्छे से अपने स्कैल्प पर, अपनी पूरी लेंथ पर लगा के और अपने बालों को बांध दीजिए फॉर ओवरनाइट। अगर ओवरनाइट के लिए कंफर्टेबल नहीं है तो फिर आप you know हल्का सा कोई लाइटर ऑयल लगा सकते हैं और नेक्स्ट डे हैवी ऑयलिंग कर सकते हैं। ओके, सर धोने से एक दो दिन, एक दो घंटा पहले। तो अच्छे से जब आप हेयर ऑयल स्पा करते हैं, बालों को बांध लेते हैं, तो बालों को इतना खूबसूरत न्यूट्रिशन मिलता है, एक कंडीशनिंग मिलती है जो आपको पोस्ट कंडीशनर्स, जो मार्केट बेस्ड कंडीशनर्स हैं, वो कभी नहीं दे सकते, दे ही नहीं सकते। आप हेयर ऑयल स्पा कीजिए, शैम्पू कीजिए, अच्छे से शैम्पू कीजिए और फिर रिजल्ट देखिए। आप बोलेंगे क्यों ही हम कंडीशनर यूज करते हैं। जी हाँ, इट्स वेरी पावरफुल। अगर आप कोई ऐसे जन है जिसको बहुत सिवियर डैंड्रफ रहता है, फ्लेकीनेस रहती है, डैंड्रफ लिटरली झड़ता रहता है, तो मैंने आप सभी के साथ ये वीडियो शेयर किया है। ये रामबाण है डैंड्रफ के लिए। आप जाके कमेंट्स पढ़ लीजिए इस वीडियो के, आपको समझ में आ जाएगा व्हाट एम आई सेइंग। लोग सरप्राइज्ड हो गए कि डॉक्टर्स को दिखा दिया, दवाई लगा ली, सब हो गया, लेकिन एक वॉश में इसने उनका डैंड्रफ कंप्लीटली क्योर कर दिया। तो अगर आप डैंड्रफ, डैंड्रफ प्रोन आपका स्कैल्प है तो आप डे वन पर हेयर ऑयल स्पा की जगह इसी रेमेडी को करेंगे। फाइन। अच्छे से कर लेने के बाद हेयर ऑयल स्पा या ये रेमेडी जिसके लिए भी आप कंफर्टेबल हैं, आप इसको ओवरनाइट अपने बालों में रहने देंगे। डैंड्रफ वाले उसी दिन हेड वॉश करेंगे, यू हैव नो चॉइस। लेकिन जो हेयर ऑयल स्पा कर रहे हैं, the best thing is to leave it overnight. Day number two, आप लोगों ने ओवरनाइट ऑयलिंग कर रखी है या जो भी उसी दिन कर रहे हैं, आपने ऑयल लगाया हुआ है बालों में, और इसके बाद आप हेड वॉश करेंगे। जो शैम्पू घर पे चल रहा है आप उसी का इस्तेमाल करेंगे, कोई ज़्यादा तामझाम नहीं करना। जो भी शैम्पू आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसको आप मग में ले लीजिए, डाइल्यूट कर लीजिए पानी के साथ, झाग बना लीजिए अच्छे से, और इससे अपने बालों को थोड़ा-थोड़ा स्कैल्प में डालते हुए और मसाज कीजिए। बहुत सारी ऑयलिंग कर रखी है हेयर ऑयल स्पा में, इट इज़ लिटरली स्कैल्प पे, लेंथ पे पूरा ऑयल होता है, तो थोड़ा समय लगता है, ज़्यादा शैम्पू लगता है, थोड़ा सा पानी और लगता है, इसलिए प्लीज़ पानी को सदुपयोग करते हुए सही तरीके से और फिर हेड वॉश कीजिए। जब आप हेड वॉश कर देंगे आपके बाल जो कमाल के हो जाएंगे ना, मतलब वाह हो जाएगा, आप काफ़ी खुश हो जाएंगे।
इसके बाद अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा फ्रिज रहता है, जो कि most of the time winter season में होता है, तो आप डीआईवाई हेयर सीरम का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने नहीं बनाया या हमारा खत्म हो गया है, वट एवर इट इज़, तो आप आर्गन ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप सिर्फ एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके लिए भी आप कंफर्टेबल हैं। जस्ट गीले बालों में ही थोड़ा सा आप लीजिए, अपने बालों में अच्छे से लगा लीजिए, ब्रॉड टूथ कोम की हेल्प से नीचे से अपने बालों को सुलझाते हुए ऊपर तक सुलझा लीजिए एंड आपके बाल is ready to be like this for three days. मैं बताती हूँ कैसे। डे टू पे आपने अच्छे से अपने बालों में लगा लिया है, हेड वॉश कर लिया है और सीरम लगा लिया है या आर्गन ऑयल लगा लिया है, जो भी आपने लगाया है, और आप अपने बालों को इस दिन तो एंजॉय कीजिए, क्योंकि बाल धुले हैं भाई, फ्लॉन्ट करने हैं, व्हाटएवर, तो एंजॉय कीजिए day two. Day three and day four आप अपने बालों में कुछ नहीं करेंगे। जी हाँ, रहने दीजिए। बहुत अच्छा हेयर ऑयल स्पा आपने किया है, हेड वॉश किया है, सीरम लगा लिया है, बाल कंप्लीटली रेडी है कि वो अपने आप को सस्टेन कर सकते हैं for a very long period of time, लेकिन स्टिल हम तीन दिन तक कुछ नहीं करने वाले हैं। डे टू पे आप बाल खोल सकते हैं, डे थ्री और डे फोर पर आपको अपने बालों को बांध कर रखना है। देखिए, मैं इस पर एक वीडियो लेकर आने वाली हूँ कि बालों को बांधना इज अ रेमेडी। बालों को हर वक्त खुला नहीं रहे। बहुत सारे लोग जो टीनेजर्स हैं बोल सकते हैं आप तो बाल खोल के रखते हो। देखिए, मैं सिर्फ वीडियोस के लिए बाल खोलती हूँ, रेस्ट ऑफ द टाइम जो भी मुझे मिला है, ऑफ गार्ड कभी भी मिला है, तो उन सबको पता है कि मैं बाल हमेशा मेरे बाल बंधे ही रहते हैं। It's very important, teenagers they always compare, तो मैं आपको बता रही हूँ कि बालों को हमेशा बांध के रखिए। It's important and it's very healthy for your बाल, बाल प्रोटेक्टेड रहते हैं। तो बालों को डे थ्री और डे फोर आप अच्छे से बांध के रखेंगे। डे फोर पर भी हमने अपने बालों को बांध कर रखा, लेकिन डे फोर के एंड में जो ओवरनाइट ऑयलिंग के लिए कंफर्टेबल है वो कोई लाइटर ऑयल लेंगे अपने हाथों में और अच्छे से स्कैल्प पर लिटिल बिट ऑफ लेंथ पर और बालों को बांध कर सो जाएंगे। Overnight oiling, it's very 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 healthy. अगर आप धीरे धीरे अपने बालों को समझाएंगे ना ओवरनाइट ऑयलिंग के लिए, लाइटर ऑयल से शुरू कीजिए, ज़रूरी नहीं आपको सीधा कैस्टर ऑयल लगाना है। आप कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल, हल्के जो तेल होते हैं उनका एप्लीकेशन हल्का थोड़ा बहुत अपने बालों में करके बालों को बांध के ओवरनाइट के लिए रहने दीजिए। डे नंबर फाइव, आपको अपने बालों के लिए एक बहुत ही खूबसूरत सा हेयर रिंस बनाना है। मैं हेयर रिंस बोल रही हूँ, लेकिन इसका एप्लीकेशन शैम्पू से पहले होगा। जी हाँ, इसके लिए एक बोल में आप ले लीजिए एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल, घर का है मार्केट का है, नो प्रॉब्लम, कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको इसमें लेना है एक चम्मच एसीवी यानी कि एप्पल साइडर विनेगर, कोई भी विनेगर चलेगा जो खाद्य है, जो आपके घर में अवेलेबल है, जो आप खाते हैं, वो वाला वाइट विनेगर आप यहाँ ले सकते हैं। एक चम्मच वाइट विनेगर आप ले लेंगे और इसमें आपको लेना है मांड का पानी यानी कि राइस वाटर। अगर आपके पास टाइम नहीं है कि हम चावल उबालें, पानी निकालें and all of those things, आप ओवरनाइट राइस भिगा लीजिए और अगले दिन वो वाला पानी ले लीजिए, दैट्स सफिशिएंट। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और next day that is day five आप अपने बालों पे अच्छे से इसको लगा के एंड रहने दीजिए 45 टू 1 घंटा, 45 मिनट्स टू 1 घंटा, जितना भी आपके पास टाइम है, बालों में लगा कर रहने दीजिए और फिर हेड वॉश कर लीजिए। Simple, believe me, dandruff, frizziness, scalp से स्मेल आती है बहुत लोगों को जब नेचुरल ऑयल आता है, गॉन, कंप्लीटली गॉन। मतलब इसके बाद डे फाइव के बाद आके प्लीज हमें बताना आपका रिजल्ट कैसा रहा। I am pretty sure आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। पूरे हफ्ते आपके बाल एकदम फ्रेश रहने वाले हैं, आपको कोई कोई परेशानी नहीं होगी अनटिल एंड अनलेस आपका स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली है तो ऑब्वियसली ज़्यादा ऑयल आ जाता है, लेकिन डे फाइव के बाद आपका वो ऑयल भी कंट्रोल होगा और आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, राइट। तो अच्छे से उसको बालों में लगा लेने के बाद 45 मिनट्स टू 1 आवर आप हेड वॉश कर देंगे जैसा कि आप नॉर्मली शैम्पू करते हैं, ठीक है। आज बाल धुले हैं, बाल तो कमाल के होने वाले हैं। एसी भी आपके पीएच को बैलेंस आउट कर देता है और आपका पूरा का पूरा स्कैल्प हेल्दी हो जाता है। बाल ऐसे मजेदार हो जाते हैं कि लगता है कि रोज करें, रोज नहीं करना है, ठीक है। ये रेमेडीज हैं जो रेगुलर इंटरवल्स में होनी चाहिए, ऐसे नहीं। डे नंबर सिक्स, लाइट ऑयलिंग या सीरम, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं। आप सिंपल सा ऑयल ले लीजिए, आर्गन ऑयल या ऑलिव ऑयल, कोई भी हल्का तेल आपको लेना है और हल्का हल्का अपने बालों में लगा लेना है। पूरा मत लगाइए, ऑफिस जाना है या वट एवर इट इज, तो हल्का बहुत लगा लीजिए। पूरा ही लगाते हो तो पूरे बालों में लगा लीजिए, कोई परेशानी नहीं है। मतलब भर भर के नहीं लगाने, जस्ट अ लिटिल बिट कि वो शांत, मतलब कंघी करें तो वो एकदम टेम्ड हो जाए और फिर हम अपने बालों को बांध सकें। बस इतना आपको करना है और अपने बालों को बांध कर रखेंगे आप day six and day seven both of them. Simple. तो बहुत ही सिंपल से डुएबल स्टेप्स हैं। ऐसा तो मैंने आपको कुछ नहीं बताया कि बस कमाल ही कर देना है, बहुत सारा फेनुग्रीक भी डाल दो, चावल भी डाल दो, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सिंपल से स्टेप्स हैं। आप ऑफिस जा रहे हैं तो भी आप इनको फॉलो कर सकते हैं। और एक हफ्ते में मैं कह रही हूँ आप वापस आके डेफिनेटली लिखेंगे कि इतना अच्छा और फ्री ऑफ माइंड हमारा कोई वीक गया ही नहीं, बिकॉज वी न्यू इट कि हमें अपने बालों के साथ कैसे रहना है, कैसे एक्सपेक्ट करना है और क्या-क्या हमें मिलेगा। हफ्ते में दो बार आपने बाल धोए, दो बार ऑयलिंग करी और गजब के रिजल्ट्स आपके हाथों में है। तो ये तो हो गया हमारा सात दिन का शेड्यूल कि हमें किस दिन क्या-क्या एक्टिविटीज करनी है। अब बात करते हैं कि हम क्या ऐसे एक्शंस कर सकते हैं जो कि सपोर्टिव हो और इन चीज़ों को और भी हेल्प करें। ये सपोर्टिव मेजर्स आपको through out the winter season करने हैं। जी हाँ, सिर्फ इस वीक के लिए नहीं, हमेशा ध्यान रखना है। गुड फैटी एसिड्स अपनी बॉडी में लेने हैं। जी हाँ, भालू क्या करता है, जब विंटर आने वाले होते हैं ना, उससे पहले अपनी बॉडी में सब स्टफ कर लेता है ताकि विंटर सीजन आराम से गुजरे, है ना। हम उल्टा करेंगे, हम विंटर सीजन में अच्छी अच्छी चीज़ें अपनी बॉडी में ले लेंगे, घी और तिल और इन सब का you know सेवन करेंगे अच्छे से, ताकि जो सब्सिक्वेंट सीजन्स हैं तब अच्छा फैटी एसिड्स हमारी बॉडी में you know भर भर के दिखे कि भाई वाह, बहुत अच्छा हमने किया था विंटर सीजन में।
तो गुड फैटी एसिड्स आपको लेना है, अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखना है। हाइड्रेशन का मतलब सिर्फ पानी पीना नहीं होता, इतने सारे गुड फ्रूट्स आने वाले हैं winter season, I love them for fruits. तो प्लीज दो प्रकार के फल सुबह शाम खाने ही खाने हैं। मतलब लिख दो कहीं दीवार पे, किचन में जाके मम्मी को कि एक फ्रूट इन द मॉर्निंग, एक fruit in the evening, different types हमें खाने ही खाने हैं। एंड देन यू सी आपके बाल, आपकी स्किन कमाल की हो जाएगी। Third supportive measure, timely head wash करना है। हमें सर्दी लग जाती है, हमें ठंडी लग जाती है, हम इतनी जल्दी नहीं कर सकते। हफ्ते में दो बार तो सर धोगे यार, स्कार्फ वगैरह पहने जाते हैं, कैप पहने जाते हैं, हुडीज पहनी जाती है, बालों में गंदगी आ जाती है। और जो नेचुरल ऑयल आता है that is obviously it's a protective measure, लेकिन वो हमारी बॉडी तब लेती है वो मैकेनिज्म जब हम खुद नहीं करते। तो प्लीज बॉडी को उस लेवल तक मत जाने दीजिए, क्लीन रखिए, हेल्दी रखिए, हाइड्रेटेड रखिए, उसको अच्छे से हेड वॉश कीजिए प्लीज। हाँ, ज़्यादा लंबा नहीं रखना है, फिर जो कर रहे हैं वो सब वेस्ट हो जाएगा। चाहते हो क्या? नहीं ना, तो करना ये सब। ओके, नेक्स्ट इज गर्म पानी से बाल नहीं धोने। मतलब सब कुछ सत्यानाश हो जाएगा अगर आपने सबको, हमने तो सारी रेमेडी करी लेकिन फिर बाल धो दिए गर्म पानी से, जय माता दी, सब गया। वो नहीं करना आपको, ल्यूक वार्म वाटर मतलब पानी की ठंडक को मारना है, बस उतना गर्म, उसी से बाल धोने कि ठंडी नहीं लग जाए सर पे, बस इतना। Right, it's very important, very very important. Last but definitely not the least, बहुत सारी हम कैप पहनने वाले हैं, स्कार्फ पहनने वाले हैं, बहुत सारी चीजें आने वाली हैं। प्लीज मेक श्योर आपके बालों को जो टच करे वो सिल्क ही हो, सिल्क या सैटिन जो भी है वही होना चाहिए, स्टैटिक नहीं आना चाहिए। मतलब हम ऊनी चीजें पहनते हैं तो स्टैटिक आ जाता है बालों में, बाल खड़े हो जाते हैं और फिर यू नो वो टूटते हैं, स्प्लिट एंड्स आ जाते हैं। बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमें नहीं करनी है। इसीलिए मेक श्योर कि जो भी एक्सेसरी और जो भी चीज़ आप अपने बालों में पहन रहे हैं उसके अंदर इंटरनली सिल्क या सैटिन का क्लॉथिंग हो, और फिर आप देखेंगे आपके बाल कमाल के हैं, ना उलझ रहे हैं, ना टूट रहे हैं, ना स्प्लिट एंड्स हो रहे हैं, ना डैंड्रफ हो रहा है। हो क्या रहा है, पूरा हफ्ता इतना बढ़िया निकला। जी हाँ, ये डेफिनेटली होगा। तो इस वीक को फॉलो कीजिए। अगर आपको र-, अच्छे मतलब एक्सपीरियंस अच्छा रहता है तो यहाँ आके लिखिए ताकि परिवार के बाकी लोगों को पता चले, और अपना सजेशन दीजिए कि क्या ऐसा ही एक और वीक मैं आपके साथ शेयर करूँ जिसमें मे बी प्रोबेबली अलग चीज़ें हों, ऑयलिंग हो, मास्क हो, समथिंग एल्स। तो अगर आपको बेनिफिट होगा तो हमें तो बहुत खुशी होगी और मैं और अच्छी चीज़ें आपके लिए लाने की कोशिश करूँगी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। अगर पुराने हैं तो लाइक करना नहीं भूल सकते, बार बार याद दिलाती हूँ फिर भी भूल जाते हो। प्लीज़ लाइक कीजिए, बिना लाइक किए नहीं जाना please. Okay, I love you all, you know that very well. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, Preity Prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all.